साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI foundation classes में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, आईटीआई एग्जाम्स और आईटीआई जॉब से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स रेगुलर इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक पहुंचाता रहता हूं। तो दोस्तों यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंचते रहें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में गाइस मैं जो है defence research and development laboratories DRDL, जो कि डीआरडीओ का एक पार्ट है, ठीक है, defence research and development organisation DRDO का ही जो है एक तरीके से पार्ट है defence research and development laboratory DRDL। इसमें जो है अप्रेंटिसशिप जॉब ओपन हुई है। इसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं डिस्कस करने वाला हूं, आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे होंगे engagement of ITI apprentices for training at DRDL for the year 2024 to 2025, ठीक है, 2024-25 ईयर्स के लिए जो है यहाँ पे अप्रेंटिसशिप जॉब ओपन हुई है। सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन सी आईटीआई ट्रेड वाले पास आउट कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है fitter trade, turner, machinist, machinist grinder, carpenter, welder, electrician, diesel mechanic, electronic mechanic, attendant operator, chemical plant, painter, computer operator and programming assistant, copper trade वाले, फाउंड्रीमैन, इन सभी आईटीआई ट्रेड से पास आउट कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखिए गाइस, यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शंस है इसमें लिखा हुआ है कि केवल एनसीवीटी बोर्ड वाले जो कैंडिडेट्स हैं, आप सभी को पता होगा एक होता है एनसीवीटी बोर्ड और एक है एससीवीटी बोर्ड। तो एनसीवीटी बोर्ड से जो पास आउट कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रिजर्वेशन भी अवेलेबल है एससी, एसटी, ओबीसी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए। आवेदन करना है आप लोगों को, ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे करना है W W W dot apprenticeship India dot G O V dot in, इस वेबसाइट से जो है आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन करना है। आगे देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ है कि candidates should not have already undergo और presently undergoing apprenticeship training in DRDL और एल्सवेयर। वो कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते जो प्रेजेंट समय में डीआरडीएल से अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं या फिर और कहीं से अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं। इसके अलावा अगर मान लो आप जो है candidates who have been terminated from apprenticeship training at DRDL, अगर आप डीआरडीएल पे पहले कभी ट्रेनिंग किए थे और उस समय वहां से आप किसी कारणवश हटा दिए गए थे, टर्मिनेट कर दिए गए थे, राइट, तो वो कैंडिडेट्स भी जो है यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते। इसके अलावा जो है two times from other establishment, अगर मान लो किसी अन्य जगह पे अगर आपने दो बार अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन किया और वो कंप्लीट नहीं किया तो उस केस में भी आप लोग जो है आवेदन नहीं कर पाओगे।
गाइस देखिए यहाँ पे जो है आप लोगों का ट्रेनिंग पीरियड इस अप्रेंटिसशिप जॉब के लिए रहेगा 1 अप्रैल 2024 से 31 मार्च 2025 तक। आवेदन जो है आप लोगों को करना है application for ITI apprenticeship training at DRDL, ठीक है, बिफोर 29 जनवरी 2024। तो 29 जनवरी 2024 कल यानी कि लास्ट डेट है इसकी। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो जल्द से जल्द जो है आवेदन करें। कल 29 जनवरी 2024 इस अप्रेंटिसशिप जॉब के लिए लास्ट डेट रहने वाली है। तो दोस्तों ठीक है, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।